बच्चों, सौ शब्द प्रति मिनट गति का डिक्टेशन दे रहा हूँ। यस स्टार्ट। दिसंबर जनवरी में कड़ाके की सर्दी पड़ना आम है, लेकिन इस बार सर्दी के तीखे तेवर चिंता पैदा करने वाले हैं। देश के उत्तरी और पश्चिमी इलाके इन दिनों कड़कड़ाती सर्दी से जूझ रहे हैं। कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान में तो सर्दी कहर बरपा ही रही है। गुजरात के कई हिस्सों में भी पारा लगातार लुढ़क रहा है। दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड में हालात सबसे ज़्यादा खराब हैं। दिल्ली ने तो शनिवार को 118 साल बाद दिसंबर में सबसे सर्द दिन काटा, जब वहाँ पारा 2.4 डिग्री सेल्सियस तक लुढ़क गया। यानी इससे पहले 1901 में राजधानी में पारा इतना लुढ़का था। उत्तर प्रदेश में सर्दी के सितम का अंदाज़ा इसी से लगाया जा सकता है कि राज्य में सर्दी से 70 से ज़्यादा जानें जा चुकी हैं। ऐसे मौसम में जब सर्द हवाएँ हड्डियों को भेदती महसूस हो रही है, मौसम विभाग की इस चेतावनी ने कपकपी और बढ़ा दी है कि एक हफ्ते तक सर्दी से राहत के आसार नहीं हैं। कश्मीर में तीस इकतीस दिसंबर को बर्फबारी के आसार हैं। इससे देश के ज़्यादातर हिस्सों में पारा और लुढ़क सकता है। यह हिस्से पहले से शीतलहर की चपेट में है। कहीं ओलावृष्टि हो रही है, कहीं पाला पड़ रहा है तो कहीं घने कोहरे के कारण धूप गायब है। रविवार को कोहरे के कारण रेलवे को कई गाड़ियाँ रद्द करनी पड़ी और कई देर से चल रही हैं। कुल मिलाकर इस मौसम ने जनजीवन को बुरी तरह प्रभावित किया है। मौसम की मार वह आबादी सबसे ज़्यादा झेल रही है जो बेघर हैं और खुलेआम आसमान के नीचे बसर करती है। सर्दी हर साल आती है और हर साल सरकार इस आबादी को सर्दी से बचाने के बंदोबस्त के दावे करती है।
लेकिन दावे की पोल तब खुल जाती है जब अनगिनत बेघर लोग सर्दी में फुटपाथों या खुले मैदानों में रात काटते नजर आते हैं। वह फटे पुराने कंबलों से ही सर्दी की निर्दयता का मुकाबला करने के लिए अभिशप्त हैं। सर्दी को प्राकृतिक आपदा की सूची में शामिल किया गया है और सुप्रीम कोर्ट सर्दी के दौरान बेघरों के लिए पर्याप्त रेन बसेरों का बंदोबस्त करने के निर्देश दे चुका है। फिर भी सर्दी से ठिठुरते बेघरों के प्रति प्रशासनिक तंत्र संवेदनशील नजर नहीं आती। शहरों में रेन बसेरे खोले जरूर जाते हैं, पर बेघरों की आबादी के सामने यह ऊँट के मुंह में जीरा साबित होते हैं। बेघरों की आबादी उन राज्यों में सबसे ज़्यादा है जो हर साल कड़ाके की सर्दी झेलते हैं। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान की रिपोर्ट के मुताबिक बेघरों की सबसे बड़ी आबादी उत्तर प्रदेश में है। राजस्थान, मध्य प्रदेश और गुजरात में भी हालात चिंताजनक है। अफसोस की बात है कि जनगणना के बाद जो योजनाएं बनाई जाती हैं, उनमें भी सर्दी के दौरान बेघरों के दुख दर्द पर ध्यान नहीं दिया जाता। बेघरों के अलावा सर्दी के कहर ने किसानों को भी नींद उड़ा रखी है। इस साल पहले कई हिस्सों में ज़रूरत से ज़्यादा बारिश ने फसल खराब की थी। अब पाला पड़ने से संकट मंडरा रहा है। दरअसल ग्लोबल वार्मिंग के कारण मौसम तंत्र कुछ साल से गड़बड़ाया गड़बड़ाया हुआ है। इस साल यह गड़बड़ी ज़्यादा महसूस हो रही है। मसलन मानसून मानसून का देर तक सक्रिय रहना। आमतौर पर मानसून सितंबर के दूसरे पखवाड़े तक विदा हो जाता है, लेकिन इस बार यह अक्टूबर के आखिरी तक दक्षिण गुजरात के कई इलाकों में दीपावली तक मूसलाधार बारिश हुई। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक सूरज की किरणों की ऊर्जा का कुछ हिस्सा जमीन ग्रहण करती है और बाकी हिस्सा वापस आसमान में जाता है। वापस जाने वाली ऊर्जा के साथ जमीन की गर्मी भी ऊपर जाती है।
ज़मीन से जितनी ज़्यादा गर्मी ऊपर जाएगी, उतनी ज़्यादा सर्दी पड़ती है। ज़ाहिर है, ग्लोबल वार्मिंग से ज़मीन ज़रूरत से ज़्यादा गर्मी ऊपर भेज रही है और अब ज़मीन पर रहने वालों को ज़रूरत से ज़्यादा सर्दी से ठिठुरना पड़ रहा है। बेहतर होगा कि सरकार सर्दी से बचाव के बंदोबस्त के साथ साथ पर्यावरण को लेकर भी दीर्घकालीन कार्यक्रम तैयार करे। हैरानी की बात है कि कई देश पर्यावरण को लेकर ठोस कार्यक्रम चला रहे हैं, लेकिन हमारे देश में यह अब तक राजनीतिक पार्टियों के लिए सलाह मशविरे का मुद्दा तक नहीं बन सका है। मौजूदा सर्दी को खतरे की घंटी माना जाना चाहिए कि पर्यावरण को हाशिए पर रखना भारी पड़ सकता है। धन्यवाद।